लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका REWA mushroom farm and kitchen के इस चैनल में। और आज जो मैंने टॉपिक चुना है वो है कार्बन डाइऑक्साइड और fresh air. ये हमें mushroom shed में कितनी और कब देना है, किस स्टेज पे देना है, आज मैं इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन आप वीडियो को पूरा देखिएगा प्लीज़, क्योंकि मैं इसमें काफ़ी कुछ बताऊंगा और वो आप लोग उसको फॉलो करेंगे तो आपकी मशरूम बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगी। आज का टॉपिक है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और fresh air. तो देखिए, जब हम पैकेट बनाते हैं, जब हम पैकेट को डार्क कमरे में रखते हैं, तब हमें उस टाइम fresh air की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि उस समय हमारा पैकेट में माइसीलियम ग्रो करता रहता है और उस समय माइसीलियम को ग्रो करने के लिए, फंगस को फैलने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है। उस समय fresh air की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए कहा जाता है कि आप उसे डार्क रूम में रखें और fresh air पूरे खिड़की दरवाजे बंद रखें, जिससे कि fresh air उसके अंदर ना आए, कार्बन डाइऑक्साइड ही रहे बने। तो उससे क्या होगा कि माइसीलियम बहुत तेज़ी से रन होता है। लेकिन 15 से 20 दिन के बाद जब माइसीलियम रन हो जाता है, तब हमें उसमें fresh air की ज़रूरत पड़ती है। उस समय हमें कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं रहती है, क्योंकि उस समय जो मशरूम रहता है वो उसे fresh air की ज़रूरत रहती है। वो उस समय fresh air लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करता है। तो क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड होती है भारी, कार्बन डाइऑक्साइड भारी होती है, इससे वो ज़मीन में बैठ जाती है, मतलब ज़मीन के नीचे में ज़्यादा रहती है वो। तो इसलिए पैकेट को हमेशा लटका के रखना चाहिए। और दूसरी बात, हमें एक एग्जॉस्ट फ़ैन लगाना चाहिए नीचे, ज़मीन से छः से सात इंच ऊपर आप एक एग्जॉस्ट फ़ैन लगाइए। वहाँ से क्या होगा कि जब हम उसे मॉर्निंग में ऑन करेंगे तो रात भर में जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड इकट्ठी होती है वो सब हम उसे बाहर निकाल देंगे। और हमें उसी समय खिड़की दरवाजे भी खोलने हैं, जिससे कि fresh air दी जाए। fresh air एक साइड से आएगी और दूसरे साइड से कार्बन डाइऑक्साइड पूरी रूम के बाहर हो जाएगी। अब सवाल ये आता है कि हमें fresh air कितनी देर देनी है। तो fresh air हमें दिन में दो चार घंटे तो हमें देनी ही देनी है मशरूम को। लेकिन अब वो दो चार घंटे हमें कब चुनने हैं, ये वेदर पे डिपेंड करता है। अगर ह्यूमिडिटी वाला वेदर है, बादल छाए हैं ऊपर, तो आप दिन में भी दे सकते हैं, क्योंकि क्या होता है कि जब हम fresh air देना चालू करते हैं तो उस समय ह्यूमिडिटी का लेवल कम होने लगता है। और हमारे जो फार्म रहते हैं वो नॉर्मल फार्म रहते हैं, कोई हाईटेक फार्म तो रहते नहीं है कि हमने ह्यूमिडिटी फायर लगाया हो या कुछ लगाया हो जिससे कि हम ह्यूमिडिटी मेंटेन कर सकें। हम नॉर्मल दीवार फर्शों पे पानी डाल के ह्यूमिडिटी को मेंटेन करते हैं। तो हमारे लिए ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमें उसको मॉर्निंग में हवा देनी है, मॉर्निंग में या नाइट में। अगर बहुत ज़्यादा ठंड है तो आप नाइट में मत दीजिए, आप उसको मॉर्निंग में दीजिए। मॉर्निंग में आप छः सात बजे अगर आप हाइग्रोमीटर में चेक करेंगे तो उस समय ह्यूमिडिटी का लेवल बहुत अच्छा रहता है। अगर आप उस समय दो घंटे उसको fresh air दे देंगे तो क्या होगा कि ह्यूमिडिटी भी मेंटेन रहेगी और fresh air भी एक साइड से आती रहेगी और एग्जॉस्ट भी आप सुबह ऑन कर देंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाएगी। जब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाएगी, fresh air मिलेगी तो मशरूम आपका बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो हमें क्या करना है कि मॉर्निंग में दो घंटे fresh air देनी है, उस समय ह्यूमिडिटी भी आपको मेंटेन करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं जाएगी। फिर क्या करें, दिन में पूरा क्लोज़ कर दें, पूरा बंद कर दें, अच्छे से बंद रहने दें मशरूम हाउस को, mushroom shed को, और उसमें बीच में पानी डालते रहें दीवारों पे और फर्श पे। उससे क्या होगा कि ह्यूमिडिटी का लेवल अच्छा मेंटेन हो जाएगा। अब क्या करें, शाम को छः के बाद हवा दें। शाम को छः के बाद हवा देंगे तो क्या होगा कि जैसे ही सूरज डूबता है गर्मी कम हो जाती है और ह्यूमिडिटी का लेवल ऑटोमेटिक बढ़ने लगता है। ह्यूमिडिटी जब अच्छी मेंटेन हो जाएगी फिर आप वही दो घंटे उसको fresh air दीजिए शाम को, तो आप सात आठ बजे भी दे सकते हैं। उस समय ना मौसम ज़्यादा बहुत ठंडा रहेगा और ना बहुत ज़्यादा गर्म रहेगा। तो उस समय क्या होगा कि आप उसे जब fresh air देंगे तो उस समय भी आप एग्जॉस्ट चालू कर दीजिए दस पंद्रह मिनट के लिए। तो क्या होगा कि सारी कार्बन डाइऑक्साइड जो दिन भर में इकट्ठी हुई है वो बाहर निकल जाएगी और आप उसे वापस से fresh air देंगे तो मशरूम वापस से उसको fresh air मिलेगी और उसको ग्रोइंग जब क्रॉप आती है तो उस समय उसको काफ़ी fresh air की ज़रूरत रहती है। तो उससे क्या होगा कि fresh air उसको मिलेगी, मशरूम बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और ह्यूमिडिटी लेवल तो ऑटोमेटिक मेंटेन रहेगा क्योंकि इस इवनिंग में ह्यूमिडिटी लेवल अपने आप इंक्रीज़ होने लगता है। आप नोट किए करे होंगे, हाइग्रोमीटर में आप चेक करिएगा। तो ये जो फंडा है बहुत बारीक सी चीज़ है, लेकिन मैंने आपको बहुत सरल उसमें शब्दों में समझाई है कि आपको कैसे मेंटेन करना है। देखिए बहुत ही टेक्निकल चीज़ है, लेकिन करने में आसान है, लेकिन उसको समझना चाहिए कि हम fresh air क्यों देते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड क्यों निकालते हैं, ये सब बहुत डीप बातें हैं। और मशरूम ग्रो करने में सिर्फ ये नहीं कि हमने पैकेट बनाया रख दिया और मशरूम ग्रो हो गया, ऐसा नहीं है। हमें उसमें बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें फॉलो करना पड़ती हैं। बहुत आसान है, टेक्निकल मीन्स ये नहीं है कि बहुत डिफ़िकल्ट चीज़ हो, कोई बहुत ज़्यादा आपको कुछ करना हो, बहुत मशीनरी लगाना हो। नॉर्मल आप फार्म में भी बढ़िया मशरूम उगा सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि कुछ टेक्निकल बातें हैं, जैसे कि कब ऑक्सीजन देनी है, कब हमें ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी है। जैसे आपने दो घंटे मान लो खोल दिया गेट, ठीक है, fresh air आई, एकदम से ह्यूमिडिटी नीचे जाने लगी। अगर ह्यूमिडिटी नीचे जा रही है तो आप क्या करें, तुरंत दीवारों पे पानी मारें, फर्श पे पानी मारें और हल्का एक बॉटल में स्प्रे ले लें, तो जो आप मशरूम के ऊपर हल्का हल्का बिल्कुल बारीक स्प्रे कर सकते हैं डायरेक्ट मशरूम के ऊपर। कब? जब आप उसको खिड़की दरवाजे खोल देंगे। अगर आप खिड़की दरवाजे बंद करके और उसमें पानी मारेंगे तो वो बहुत ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा और गल जाएगा। तो क्या होगा कि जब आप खिड़की दरवाजे खोलेंगे और एक साइड से fresh air आती रहेगी और आप उस समय अगर हल्का हल्का स्प्रे मारेंगे तो आपका मशरूम ड्राई नहीं होगा, सूखेगा नहीं। देखिए मशरूम को पानी कहाँ से मिलता है? मशरूम को वातावरण से ही पानी मिलता है। कोई उसकी रूट्स या जड़ तो है नहीं कि वो ज़मीन से जुड़ा हो तो वो वहाँ से पानी एब्जॉर्ब कर ले।
झाड़ पेड़ तो ज़मीन में रहते हैं, हम ज़मीन में पानी देते हैं तो उनको पानी मिलता रहता है, लेकिन मशरूम कहाँ से लेगा? मशरूम को वातावरण में ही जो हमारा अंदर क्लाइमेट हम बनाते हैं उसी से वो एब्जॉर्ब करता है और ग्रो करता है। तो हमें इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है कि हमें उसे fresh air, पानी और ह्यूमिडिटी, तो पानी हमारा ह्यूमिडिटी से कंप्लीट होता है। डायरेक्ट पानी कभी भी मशरूम में भर भर के नहीं दिया जाता है। बहुत गर्मी पड़ती है जब बहुत ज़्यादा रहता है तब हम पैकेट के ऊपर पैकेट खोल के और पानी डाल सकते हैं कि अगर आपका पैकेट ड्राई हो रहा हो तो आप उस समय पैकेट में पानी डाल सकते हैं कि उसको पानी मिलेगा। और आप डायरेक्ट स्प्रे भी कर सकते हैं मशरूम के ऊपर। एक छोटा स्प्रे ले लें आप, ढाई तीन सौ रुपये का आता है बढ़िया वाला, आप उससे भी स्प्रे कर सकते हैं। कोई महंगा आइटम लेने की ज़रूरत नहीं कि आप चार पाँच सौ, सात सौ, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये का स्प्रे लें पंप वाला और फिर आप स्प्रे करें। बिल्कुल कम सोर्सेज से हमें अच्छा मशरूम ग्रो करना है, यही हमारा बेनिफिट्स मिलेगा हमें आगे चल के। तो आपने आज समझा कि हमने कैसे कार्बन डाइऑक्साइड का बताया मैंने आपको और fresh air का बताया। कार्बन डाइऑक्साइड 10 से 15 दिन शुरुआत में चाहिए रहती है, उस समय में fresh air नहीं चाहिए रहती है। लेकिन जब मशरूम ग्रो करने लगता है, पिनहेड पिनहेड लाने के लिए जैसे ही पूरा माइसीलियम फैल जाए आप उसे fresh air देना चालू कर दें। दो से तीन घंटे सुबह दें, दो घंटे शाम को दें। दिन में आप बिल्कुल भी मत दें। दिन में आप fresh air देंगे तो क्या होगा कि ह्यूमिडिटी ऑटोमेटिक नीचे जाएगी और आपका मशरूम पिनहेड सूख सकते हैं। तो हमें शाम को देना है, सुबह देना है, ये एक साइकिल बना लें आप, इसी साइकिल को फॉलो करें, आपको रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेगा। और भी जो आपके क्वेश्चन हैं वो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। मैं अभी कुछ दिनों में क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू करूंगा, तो उसमें सारे आपके सवालों के जवाब मैं आपको दिया करूंगा। और लाइव सेशन भी अब चालू होने वाला है, क्योंकि हमारा जो टेक्निकल इशू था वो सॉल्व हो चुका है। अब हम अपने चैनल पे लाइव भी आया करेंगे, तो आप उसमें भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल के साथ बने रहिए, यहाँ आपको मशरूम से रिलेटेड और रेसिपी काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।